Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT टेली प्राइम के इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि टेली प्राइम में, डे बुक में, कॉन्फिगरेशन और अन्य आप्शिन्स का उप्योग कैसे करते हैं डे बुक के इससे पहली वाली वीडियो में हमने आपको डे बुक का दिन प्रते दिन होने वाला उप्योग बताया था और कॉन्फिगरेशन की सामान्य जानकारी दे थी इस वीडियो में हम Daybook में Configuration के बारे में और साथ ही अन्य Options के बारे में बताएंगे इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए जरूरी है कि आप इसके पहले वाली वीडियो जरूर देखें अब ही हम Gateway of Tally पर हैं, Daybook के लिए K प्रेस करें देखें यहां कुछ vouchers दिखाई दे रहे हैं हम शुरू से लेकर आखिरी Transactions तक के vouchers देखना चाहते हैं तो उसके लिए Alter और F2 की को प्रेस करेंगे अब यहां पर From में Space Bar प्रेस करके Enter प्रेस करें इसी तरह 2 में भी Space Bar प्रेस करके Enter प्रेस करें देखें यहां सभी vouchers तारीख के क्रम में दिखाई दे रहे हैं आएए अब Configuration में कुछ चेंजस करके देखते हैं और उसके लिए F12 की प्रेस कर रहे हैं यहां Configuration में हम Show Narrations को No ही रहने दे रहे हैं और Enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ते हैं और Sorting Method पर आकर हम इसे Default से बदल कर Amount Increasing सेलेक कर रहे हैं आप इन सब Options में से अपनी जरुरत के हिसाब से जो चाहें सेलेक कर सकते हैं देखिए Day Book की पिछली वीडियो में Narration दिखाई पड़ रही थी जो की यहां नहीं दिखाई पड़ रही है क्योंकि हमने Configuration में Show Narration को नो ही रहने दिया था साथ ही पहले जो Vouchers हम Date-wise देख रहे थे उनका करम बदल कर Amount के बढ़ते हुए करम में आ गया है सबसे कम राशी का Voucher सबसे उपर आ रहा है और नीचे की और करम शह राशी बढ़ती जा रही है आगे के Option समझने के लिए हम F12 की प्रेस करके वापस Configuration में कुछ इंजिस कर लेते हैं अब Ctrl और A की से इसे Accept कर लेते हैं ओपन हुई Daybook में यदि आप किसी एक ही टाइप के Vouchers देखना चाहते हैं तो F4 की प्रेस करें अब जिस टाइप के Voucher देखना चाहते हैं वो Select करें हम Receipt Select कर रहे हैं देखे हमने जो Period Select किया हुआ है उस Period के सब ही Receipt Vouchers यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं साथ ही नीचे की और उनका Total भी दिखाई पड़ रहा है अब यदि आप फिर से सभी Vouchers एक साथ देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करके All Items Select करें और यदि कोई दूसरी टाइप का Voucher देखना चाहते हैं तो उस Voucher को Select करें हम Cells Select कर रहे हैं देखे हमने जो Period Select किया हुआ है उस Period के सभी Cells Vouchers यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं साथ ही नीचे की और उनका Total भी दिखाई पड़ रहा है यहाँ आप Right Side Button बार में एक नया Option Show Profit देख रहे हैं हम इसकी Short Cut की F7 प्रेस कर रहे हैं ऐसा करते ही यहाँ हमने जो Items बेचे हैं उनकी Transaction Value, Cross Revenue और Cost दिखाई पड़ रही है साथ ही उन Items को बेचने से कितना Gross Profit हुआ है और उनका क्या प्रतिशत है यह भी लिखा दिखाई पड़ रहा है हम वापस F7 की प्रेस करके पुरानी सिती में आ गए हैं चुकि यहाँ हमने Cells Voucher सेलेक किया हुआ है हम चाहें तो यहीं से Cells Register भी देख सकते हैं उसके लिए F1 की प्रेस करें कॉलम नार Register Alteration विंडो आ रही है इसमें से आप जो भी Option Yes या No करना चाहें कर सकते हैं हम इन सभी को Yes कर रहे हैं और इस विंडो को Accept कर रहे हैं देखे हमने जो Period Select किया हुआ है उसका Cells Register आ गया है जिसमें Cells का पूरा विवरण है हम Cells Register और इसकी उपयोगिता के बारे में आगे आपको डिटेल में पताएंगे यदि आपको ध्यान हो तो जब हम Gateway of Tally पर थे तो वहां हमने दो कंपनी जोपन की हुई थी जिन में से एक पर हम काम कर रहे थे अब यदि हम जिस भी रिपोर्ट पर हैं और वही रिपोर्ट दूसरी कंपनी की भी देखना चाहते हैं तो उसके लिए F3 की प्रेस करेंगे और दूसरी कंपनी का नाम सिलेक करेंगे देखिए दूसरी कंपनी की रिपोर्ट आ रही है हम F3 की प्रेस करके वापस पहले वाली कंपनी सिलेक कर लेते हैं आए अब इस रिपोर्ट को एक्स्ट्रेक करके देखते हैं उसके लिए control के साथ H की प्रेस करें अब यहां से extract को select करें ऐसा करते ही sales vouchers में जो ही lasers उप्योग हुए हैं उनके group के नाम के साथ, उनके नाम और उनके आगे उनके debit और credit amount लिखे हुए हैं हम sundry data में से एक customer पर जाकर enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही उसके सभी bills की detail आ गई है हम एक बार escape की press कर रहे हैं अब यहां वापस control के साथ H की press कर रहे हैं देखिए inventory wise extract selected है हम enter press कर रहे हैं ऐसा करते ही हमें इन sales transactions में जो stock items उप्योग हुए हैं उनके group के नाम के साथ उनके नाम और उनकी details दिखाई पड़ रही हैं इस report को भी हम आगे समझेंगे यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि अभी हमने बहुत कम transactions किये हुए हैं जब हमारे पास बहुत से transactions होते हैं तब daybook में अलग-अलग configuration करके हम अलग-अलग उद्देश के लिए अलग-अलग प्रकार से बहुत ही कम समय में इन्हें देख और समझ सकते हैं हम Ctrl और H की प्रेस करेंगे अब यहां से vouchers select करके enter प्रेस कर रहे हैं देखे हम पहले वाली स्थिति में आ गए हैं आएए अब exception reports को भी देख लेते हैं उसके लिए Ctrl और J की प्रेस करें अब यहां पर show more पर जाकर enter प्रेस करें और show in active पर जाकर enter प्रेस करें देखें यहां से भी आप कई तरह की reports देख सकते हैं इनके बारे में आप आगे काम करते हुए शिकहेंगे यहां हमारा इन्हें बताने का उद्देश यह है कि आपको पता रहे कि आप Daybook में रहते हुए इस तरह की reports भी देख सकते हैं इस वीडियो में हमने Daybook में Configuration के साथ उपयोग होने वाले Options के बारे में बताया इसके अगले बार्ट में आप जानेंगे कि Daybook में रहते हुए Transactions से संबंधित क्या काम किये जा सकते हैं